Hi, this is N H Green from Greene English. आज हम लोग me and the ecology bit पढ़ेंगे। यह Joan lexau के द्वारा लिखी गई है। इसमें वे ये बताते हैं कि लोग किस तरह ecology के बारे में सिर्फ उपदेश देते हैं। उपदेश देना तो आसान है, लेकिन इसे अपनाना बहुत मुश्किल है। चलिए शुरू करते हैं। यह कहानी एक लड़के की है जिसका नाम जिम है, जो हर शनिवार को लोगों के घर जाता है, कचरा संग्रह करता है और कुछ पैसे भी लेता है। उन्हें ecology के बारे में जागरूक करता है, लोगों को उपदेश देता है कि मनुष्य का व्यवहार पर्यावरण के साथ कैसा होना चाहिए। उसके पास रास्ते का एक कागज़ का नक्शा है जिसे उसके पिताजी ने उसके लिए आखिरी साल बनाया था। जिम को खेलने के लिए बिल्कुल समय नहीं है। अंतिम शनिवार का दिन उसके लिए सबसे अच्छा था क्योंकि बसंत शुरू होने से अधिकतर लोग घर पर नहीं थे। सबसे पहले वो मिस्टर विलियम के घर जाता है। हमेशा की तरह उसे जवाब मिलता है कि मिस्टर विलियम घर पर नहीं है, लेकिन वह उन्हें घर के पीछे पत्तियां जलाते हुए देख लेता है और उन्हें उपदेश देता है, आपको पत्तियां नहीं जलानी चाहिए, इन्हें कंपोस्ट करना चाहिए, यह आपके बगीचे के लिए अच्छा रहेगा। मिस्टर विलियम कहते हैं कि यह तुम्हारा काम है और हाँ, अपने कंपोस्ट पे ज़्यादा मिट्टी डालो, इससे नोज पोल्यूशन होता है और पूरा स्ट्रीट बदबू से परेशान होता है। उनकी इस बातों से जिम को चोट पहुंचती है। फिर वह मिस ग्रीनी के यहाँ पहुंचता है। जिम को मिसेज ग्रीनी की जगह मिस ग्रीनी कहना पड़ता है, नहीं तो वह पैसे देने से इनकार कर देती हैं। ग्रीनी शनिवार और रविवार को घर पर नहीं होती हैं, जिसकी वजह से वह कचरे को बाहर सोमवार को उठाने के लिए रखती हैं। वह मुझसे कहती हैं, जाओ और च्युइंगम के खोल को उठाकर किसी कचरे के बैग में रख दो। तुम्हें किसी ने नहीं सिखाया है कि इधर उधर गंदगी नहीं फैलाना चाहिए? और तुम्हें पता होनी चाहिए, इस शहर का कानून है कि कुत्ते को पट्टे में रखते हैं। तुम्हारा कुत्ता इधर उधर करता है और गंदगी फैलाता है। लास्ट वीकेंड में मिस्टर विलियम ने मेरे एक कचरे के थैले को फाड़ते हुए देखा है। उसके बाद वह अखबार को कचरे के ढेर के बगल में रखती हैं, जिस पर जिम उन्हें सुझाव देता है कि उसे स्कूल के कचरे के गाड़ी के लिए सुरक्षित रखें। इस पर वह कहती हैं, लास्ट समय तुमने यही कहा था, लेकिन उसके बाद बिल्कुल दिखाई नहीं दिए। एक बार ज़्यादा ढेर बनाकर फेंकने से थोड़ा थोड़ा दूर कर करना उन्हें अच्छा है।
फिर जिम मिस्टर जॉनसन के घर जाता है, जो घर से गराज की तरफ दौड़ रहे थे अपनी कार लेने के लिए। उन्हें पोस्ट ऑफिस पहुंचना था। जिम ने उनसे कहा, यहाँ से पोस्ट ऑफिस तो सिर्फ दो ब्लॉक ही दूर है, आपको पैदल जानी चाहिए। एक्सरसाइज की एक्सरसाइज, गैस की भी बचत और कोई प्रदूषण भी नहीं। फिर उन्होंने मुझसे कहा, वहाँ एक पेड़ देखते हो? मुझे वहाँ कुछ नहीं दिखा और घास भी नहीं दिखा होगा। तुमने मिसेज ग्रीनी ग्रीनी के घर शॉर्टकट पहुंचने में उसे कुचल दिया है। तुम मुझे रोकते हो और पूरे समर में मोटर बाइक और पूरे विंटर में बर्फ वाली गाड़ी चलाते हो। किसी तरह मैंने मिस्टर जॉनसन को घर के तरफ मोड़ दिया। कम से कम मैंने तो उन्हें एक बार उनके कार से होने वाले प्रदूषण से बचा लिया। अब जिम घर जाता है। जिम की माँ इलेक्ट्रिक मिक्सर का प्रयोग कर रही थी। जिम ने उन्हें सलाह दी, आपको इसकी जगह एक बीटर का इस्तेमाल करना चाहिए, इससे बिजली की बचत होगी। जिम की माँ ने बहुत रुखे स्वर में आ, बोली, तो 27 घंटे टीवी कौन देखता है? क्या वहाँ दूसरी बिजली इस्तेमाल होती है? अंत में जिम ने कहा, मेरी बात कोई ध्यान से नहीं सुनता है।